नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान पुलिस एग्जाम के लिए राजस्थान सामान्य ज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट 45 क्वेश्चनों के बारे में। तो वीडियो को अंतिम समय तक ध्यानपूर्वक देखिए और अंत में आपसे एक जीके का क्वेश्चन भी पूछा जाएगा जिसका जवाब भी आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो वीडियो को स्टार्ट करें इससे पहले आपसे निवेदन रहेगा कि आपने अभी तक YouTube channel GK help with JRB को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें और पास में जो बेल आइकन बना हुआ है इसे भी प्रेस कर दें ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने। राजस्थान में भामाशाह और भारत सरकार की आयुष्मान योजना का एकीकरण करके नया नाम दिया गया है। बताइए दोस्तों, भामाशाह और भारत सरकार की जो आयुष्मान योजना है इसका एकीकरण करके नया नाम क्या दिया गया है? तो इसका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, आयुष्मान भारत महात्मा गांधी राजस्थान स्वास्थ्य बीमा योजना। चलिए अगला क्वेश्चन है कि राज्य में हृदय प्रत्यारोपण करने वाला पहला सरकारी अस्पताल बना है। बताइए दोस्तों, राज्य में हृदय प्रत्यारोपण करने वाला पहला सरकारी अस्पताल है एस एम एस जयपुर बना है, यानी कि सवाई मानसिंह अस्पताल जयपुर। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि बाघ परियोजना का जनक किसे माना जाता है? बाघ परियोजना का जनक किसे माना जाता है? बहुत बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया, तो इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। बाघ परियोजना का जनक माना जाता है कैलाश सांखला को। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। इन्हें कहते हैं टाइगर मैन ऑफ इंडिया, ये आपको ध्यान रखना है। इनके द्वारा दो बुक्स लिखी गई है, ये याद रखना आपको, क्योंकि एग्जाम में ये पूछी जाती है। एक बुक का नाम है टाइगर और दूसरी बुक का नाम है returns of the tiger, return of the tiger, ये आपको ध्यान रखना है। और राजस्थान में अगर बात करें, सर्वप्रथम बाघ परियोजना की शुरुआत 1973 में रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान से की गई थी। चलिए अगला क्वेश्चन है, कौन सा अभ्यारण्य बटबड़ पक्षी के लिए प्रसिद्ध है? तो बटबड़ पक्षी के लिए प्रसिद्ध जो अभ्यारण्य है वो है गजनेर अभ्यारण्य। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। ये जो गजनेर अभ्यारण्य ये बीकानेर में स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। और इसी अभ्यारण्य में गजनेर झील भी स्थित है जिसके द्वारा यहाँ पर सिंचाई की व्यवस्था की जाती है। और दोस्तों आपको याद रखना है, ये जो बटबड़ पक्षी है इसे रेत का तीतर कहते हैं और इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो है imperial sand guan, imperial sand guan, ये आपको याद है रखना है। पांचवा क्वेश्चन है, किसे जंगल की आग कहा जाता है? किसे जंगल की आग कहा जाता है? ऑप्शन आपके सामने है पलास, खेजड़ी, रोएडा, बबुल। बताइए दोस्तों, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो पलास को जंगल की आग कहा जाता है, इसका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। और इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो है ब्यूटिया मोनोस्पर्मा, ब्यूटिया मोनोस्पर्मा, ये भी आपको याद रखना है। चलिए छठा क्वेश्चन है कि पीवना किस जीव की प्रजाति है?
तो मित्रों ये जो पीवना है ये सांप की प्रजाति है, ये थार के मरुस्थल में पाया जाने वाला बहुत ही जहरीला सांप होता है। इसका बी ऑप्शन यहाँ पर राइट है। अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान में कनक सागर जीव अभयारण्य किस नदी तट पर स्थित है? राजस्थान में कनक सागर जीव अभयारण्य किस नदी तट पर स्थित है? तो मित्रों इसका सी ऑप्शन राइट हो जाए, बनास नदी तट पर स्थित है। आठवां क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय मरु उद्यान किन जिलों में फैला हुआ है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है और राष्ट्रीय मरु उद्यान से रिलेटिव क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ, ये जो राष्ट्रीय मरु उद्यान है दो जिलों में फैला हुआ है। कौन कौन से दो जिले? जैसलमेर और बाड़मेर। यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि राजस्थान का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो आपको ध्यान रखना है राष्ट्रीय मरु उद्यान राजस्थान का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है और इसका जो क्षेत्रफल है वो है इकतीस सौ बासठ वर्ग किलोमीटर, इकतीस सौ बासठ वर्ग किलोमीटर। और ये जो गोडावन अपना राजस्थान का राज्य पक्षी है वो यहीं पर ज़्यादातर देखने को मिलता है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, कोटा के किस महाविद्यालय का नाम शहीद हेमराज मीणा किया गया है? बताइए दोस्तों कि कोटा के किस महाविद्यालय का नाम शहीद हेमराज मीणा के नाम किया गया है? तो इसका ऑप्शन ए राइट हो जाए, राजकीय महाविद्यालय सांगोद, इसका नाम है वो हेमराज मीणा के नाम पर किया गया है। हेमराज मीणा सीआरपीएफ के जवान थे जो कि पुलवामा में आतंकी हमला हुआ था उसमें शहीद हुए थे, ये आपको ध्यान रखना है। राजकीय महाविद्यालय सांगोद का नाम परिवर्तित करके शहीद हेमराज मीणा के नाम पर रखा गया है। अगला क्वेश्चन है, किस शहर में दो नगर निगम नहीं है? बताइए दोस्तों, किस शहर में दो नगर निगम नहीं है? ऑप्शन आपके सामने जयपुर, जोधपुर, कोटा, अजमेर। तो इसका डी ऑप्शन राइट हो जाए, अजमेर है, यहाँ पर दो नगर निगम नहीं है। बाकी बात करें जयपुर, जोधपुर और कोटा, यहाँ पर दो दो नगर निगम है। चलिए अगला क्वेश्चन है, प्रदेश की पहली कुश्ती अकादमी खोली गई है। बताइए दोस्तों, प्रदेश की जो प्रथम कुश्ती अकादमी है वो कहाँ पर खोली गई है? तो मित्रों ये खोली गई है भरतपुर में। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस शासक को अभिनव भरताचार्य के नाम से पुकारा जाता है? बताइए दोस्तों, अभिनव भरताचार्य के नाम से किस शासक को पुकारा जाता है? तो ये पुकारा जाता है महाराणा कुंभा को। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। राजस्थान स्थापत्य कला के जनक माने जाते हैं महाराणा कुंभा। और राजस्थान के जो बयासी दुर्ग है इनमें से जो बत्तीस दुर्गों का निर्माण है वो महाराणा कुंभा ने करवाया था, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के वित्त मंत्री के रूप में कार्यभार कौन संभाल रहा है? बताइए दोस्तों, वित्त मंत्री के रूप में प्रेजेंट टाइम में कार्यभार कौन संभाल रहे हैं?
तो राजस्थान के वर्तमान में जो वित्त मंत्री है वो है अशोक गहलोत। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, ऑपरेशन मोजड़ी का संबंध किस उद्योग से है? ऑपरेशन मोजड़ी का संबंध किस उद्योग से है? तो दोस्तों इसका संबंध है चमड़ा उद्योग से। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। मित्रों इसमें जो मोस्ट इंपोर्टेंट 45 क्वेश्चन पूछे गए हैं, इन 45 क्वेश्चनों में से आपके कुल कितने क्वेश्चन राइट होते हैं यह वीडियो के अंतिम समय में कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएं। और वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो इसे लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ भी इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए पंद्रहवां क्वेश्चन है, हस्तशिल्प कागज राष्ट्रीय संस्थान की स्थापना की गई। हस्तशिल्प कागज राष्ट्रीय संस्थान की स्थापना की गई तो यह सांगानेर में की गई थी। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। चलिए सोलहवां क्वेश्चन है, सुवर्णगिरी किस किले को कहते हैं? सुवर्णगिरी किस किले को कहते हैं? ऑप्शन आपके सामने है, जयगढ़ का किला, जालोर का किला, चित्तौड़गढ़ का किला, जैसलमेर का किला। तो मित्रों इसका बी ऑप्शन राइट हो जाए, जालोर का किला, इसको सुवर्णगिरी के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है कि बेंगू जो कि चित्तौड़गढ़ में स्थित है, यहाँ पर एक किसान आंदोलन हुआ था, इसका नेतृत्व किसने किया था? बेंगू किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? ऑप्शन आपके सामने है, गोकुल भाई भट्ट, जयनारायण व्यास, रामनारायण चौधरी, विजय सिंह पथिक। तो दोस्तों इसका सी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाए, रामनारायण चौधरी ने बेंगू किसान आंदोलन का नेतृत्व किया था। चलिए अगला क्वेश्चन है, अमृता देवी मृगवन स्थित है। बताइए दोस्तों, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया, अमृता देवी मृगवन कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है खेजड़ली जोधपुर में। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन यहाँ पर राइट है। उन्नीसवां क्वेश्चन है, बीकानेर के राजा राय सिंह को पंद्रह सौ तिरानवे ईस्वी में किस अभियान पर भेजा गया था? बताइए दोस्तों, बीकानेर के राजा राय सिंह को पंद्रह सौ तिरानवे ईस्वी में थट्टा अभियान में भेजा गया था। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो इंपॉर्टेंट है और आपको ये ध्यान रखना है कि बीकानेर के महाराजा राय सिंह थे, इनको पंद्रह सौ तिरानवे ईस्वी में थट्टा अभियान पर भेजा गया था। अगला क्वेश्चन है, राज्य का टेक्सटाइल सिटी है। तो राजस्थान राज्य की जो टेक्सटाइल सिटी है वो है भीलवाड़ा, वस्त्र नगरी। इसका डी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। इक्कीसवां क्वेश्चन है कि राजस्थान का थर्मोपोली कहलाती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। राजस्थान की थर्मोपोली, तो मित्रों राजस्थान की थर्मोपोली कहलाती है हल्दी घाटी।
इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन यहाँ पर राइट है। एक आपको मैं बता देता हूँ, हल्दी घाटी का जो युद्ध हुआ था वो महाराणा प्रताप और अकबर के मध्य हुआ था। ये कब हुआ था? 18 जून पंद्रह को। ये आपको ध्यान रखना है। हल्दी घाटी का जो मैदान है ये राजसमंद में स्थित है, ये अभी आपको ध्यान रखना है। किस जिले में स्थित है? राजसमंद में। अगला क्वेश्चन है, judicial reforms recent global trends पुस्तक के लेखक कौन है? Judicial reforms recent global trends ये जो पुस्तक है इसके लेखक है दलवीर सिंह भंडारी। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान में नवजागरण के प्रथम कवि कौन थे? राजस्थान में नवजागरण के जो प्रथम कवि थे वो थे मित्रों सूर्यमल मिश्रण। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, धातु रूपावली का रचयिता है। बताइए दोस्तों, धातु रूपावली का रचयिता है। तो इस क्वेश्चन का भी बी ऑप्शन राइट हो जाए, सूर्यमल मिश्रण। वंश भास्कर के भी रचयिता कौन है? सूर्यमल मिश्रण है, जो एग्जाम में अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान में भारतीय मौसम विभाग की वेधशाला कहां पर स्थित है? राजस्थान में भारतीय मौसम विभाग की वेधशाला है ये जयपुर में स्थित है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान से राज्यसभा में कितने सदस्य चुने जाते हैं? तो राज्यसभा में जो राजस्थान से सदस्य चुने जाते हैं वो चुने जाते हैं दस सदस्य। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। विधानसभा से 200 सदस्य चुने जाते हैं और लोकसभा से 25 सदस्य चुने जाते हैं, ये आपको याद रखना है। चलिए सत्ताईसवां क्वेश्चन है, पर्यटन सर्किट बुद्धा सर्किट के अंतर्गत कौन से जिले आते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में ये पूछा गया है। पर्यटन सर्किट बुद्धा सर्किट के अंतर्गत जो जिले आते हैं वो आते हैं जयपुर और झालावाड़। तो मित्रों इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है कि जो वाद्य फूंक कर बजाए जाते हैं उन्हें कहा जाता है। जो वाद्य फूंक कर बजाए जाते हैं उन्हें कहा जाता है। तो फूंक कर बजाए जाने वाले वाद्य यंत्र को कहा जाता है सुशिर वाद्य। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मेजर बर्टन अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में किस रियासत का पॉलिटिकल एजेंट था? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी, उस समय जो मेजर बर्टन थे ये कोटा रियासत के पॉलिटिकल एजेंट थे। इसका ए बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। ध्यान देना, जो मेजर बर्टन है ये अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति हुई थी, उस समय कोटा रियासत के पॉलिटिकल एजेंट थे।
अगला क्वेश्चन है, जोधपुर रियासत का पॉलिटिकल एजेंट अठारह की क्रांति के समय कौन था? बताइए दोस्तों, जोधपुर रियासत का पॉलिटिकल एजेंट अठारह की क्रांति के समय था कैप्टन मेक मोशन। कौन था? Captain Macmorton. इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। कोटा का कौन था? मेजर बटन। और उदयपुर के कौन थे? कैप्टन सोवर्स। मेवाड़ या उदयपुर एक ही बात है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, अर्जुन लाल सेठी का जन्म स्थान है। तो दोस्तों अर्जुन लाल सेठी है, इनका जन्म स्थान है जयपुर। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चित्र प्लेस के नाम से प्रसिद्ध है। तो दोस्तों ये जो चित्र प्लेस के नाम से फेमस है वो है उमेद भवन प्लेस। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये जो उमेद भवन प्लेस है ये किस जिले में स्थित है? इसका जवाब आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना है। तैंतीसवां क्वेश्चन है कि हेमावास बांध स्थित है। बताइए दोस्तों, हेमावास बांध स्थित है। ऑप्शन आपके सामने है टोंक, जोधपुर, जालोर, पाली। तो ये पाली जिले में स्थित है, इसका डी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान में रायका है। तो रायका एक प्रकार की जाति है जो परंपरागत ऊंट के पालन पोषण करता कहलाते हैं। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया, रायका या रेबारी परंपरागत ऊंट के पालन पोषण करता। पैंतीसवां क्वेश्चन है, किस अभयारण्य में प्रसिद्ध त्रिनेत्र गणेश जी का मंदिर स्थित है? तो त्रिनेत्र गणेश जी का जो प्रसिद्ध मंदिर है ये रणथंभौर अभयारण्य सवाई माधोपुर में स्थित है। इसका ए ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि गांधी सागर बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो मित्रों ये जो गांधी सागर बांध है ये चंबल नदी पर बनाया गया है। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। सैंतीसवां क्वेश्चन है कि एक नवंबर 1956 को अजमेर मेरवाड़ा के मिलने के बाद राजस्थान में कुल कितने जिले थे? तो एक नवंबर 1956 को अजमेर मेरवाड़ा के मिलने के बाद राजस्थान में जो कुल जिले थे वो थे 26। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। और प्रेजेंट टाइम में राजस्थान में 33 जिले हैं। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के वे कौन से चार जिले हैं जिन्होंने मिलकर मत्स्य संघ का निर्माण किया? बताइए दोस्तों कि राजस्थान के वे कौन से चार जिले हैं जिन्होंने मिलकर मत्स्य संघ का निर्माण किया? तो मत्स्य संघ के निर्माण में जो चार जिले शामिल थे वो थे अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन यहाँ पर राइट है। अगला क्वेश्चन है, बौद्धकालीन कोलवी की गुफाएं कहां पर प्राप्त हुई है?
तो दोस्तों ये जो बौद्धकालीन कोलवी की गुफाएं हैं ये प्राप्त हुई है डग भरतपुर से। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। चालीसवां क्वेश्चन है कि 1518 ईस्वी में किसके द्वारा बांसवाड़ा नगर की नींव रखी गई? तो 1518 ईस्वी में बांसवाड़ा नगर की जो नींव है ये जगमाल सिंह के द्वारा रखी गई थी। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। इकतालीसवां क्वेश्चन है, रेंडा एवं अजमेरी किस नस्ल की गाय के अन्य नाम है? तो रेंडा एवं अजमेरी ये जो गिर गए हैं इसके अन्य नाम है। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। बयालीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान में सर्वाधिक नमक किस झील से प्राप्त होता है? तो बात करें झील जिससे सर्वाधिक नमक प्राप्त होता है वो है सांबर झील। ये जो सांबर झील है खारे पानी की झील है और जयपुर में स्थित है। और जो बात करें भारत का यहाँ पर जो नमक प्राप्त होता है वो होता है 8.7 प्रतिशत, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, 26 जनवरी 2016 को राज्य के किस जिले को पहला ओडीएफ घोषित किया गया? तो 26 जनवरी 2016 को बीकानेर जिला है इसको प्रथम ओडीएफ घोषित किया गया था। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गुलाब खां का मकबरा कहाँ स्थित है? तो मित्रों ये जो गुलाब खां का मकबरा है ये जोधपुर जिले में स्थित है। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। और आज का अंतिम क्वेश्चन है, वर्तमान में राजस्थान विधानमंडल कितने सदन वाला है? तो दोस्तों राजस्थान विधानमंडल है ये प्रेजेंट टाइम में एक सदन वाला है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा, एक सदनीय विधानमंडल है। तो दोस्तों ये थे मोस्ट इंपोर्टेंट 45 क्वेश्चन। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया टेलीग्राम चैनल का, उसे जरूर ज्वाइन करें। और मेरे साथ जुड़ने के लिए आप इंस्टाग्राम आईडी के माध्यम से भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। चलिए बात करते हैं लास्ट वीडियो में जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया था उसके बारे में। लास्ट वीडियो में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? तो मित्रों हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था पंद्रह ईस्वी में। इसका सी ऑप्शन राइट था और आप सभी ने इसका जवाब है राइट दिया। आपको पुनः कहता हूं क्वेश्चन का जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर दिया करो। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। आज का क्वेश्चन है, सुंधा माता का मंदिर किस जिले में स्थित है? ऑप्शन आपके सामने जयपुर में, सीकर में, बाड़मेर में, जालोर में। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जवाब आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर दें और नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द हाजिर होंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।